नमस्कार दोस्तो आप सभी का हारदिक स्वागत है हमारे यूटूब चैनल आवदेखवाल मिक्स में दोस्तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से एक बहुत ही महत्पूर्णाव सधी पौधे के बारे में जानकारी देने वाला हूँ आपको कहीं नहीं मिलेगा और इसकी जानकारी जो है बहुत ही महत्पूर्णा है क्योंकि इसकी जानकारी बहुत ही कम लोग जानते हैं और बहुत ही खास है तो आज आप वीडियो कंप्लिट देख लीजिए और इस पवधे को पहचान कर लीजिए और भविस्ते में इसका क्लिप करके रखें और आने वाले वीडियो की सुचना आपको हमेशा मिलती रहें और हमेशा आप इसी तरह की नौलेजफूल वीडियो देखते रहें दोस्तों इस पवधे को आप ध्यान पूर्वग देखिए और पहचानी अगर आप पहले इसको देख चुके हैं जानते है इसे हिंदी में मिठी पत्ती घडा तुलसी या घोडा तुलसी की नाम से भी जानते हैं दोस्तों हर एक पौधे का नाम अपने अपने छेत्र में लोग जो जानते हैं वे अलग-अलग नाम से जानते हैं तो इसका भिन भिन नाम हो सकता है अलग-अलग छेत्र में तो उसी की सबसे पहचान कर लीजिए पहले जिसमें मटमेले तने होते हैं और जो एक मीटर तक बढ़ते हैं और इसकी पत्ती की धूरी में छोटे-छोटे सफेद बालों की तरह फूल लगते हैं दोस्तों यह एक मीटर से ज्यादा लंबा नहीं होता है तो आप इसे देखकर के आप अच्छे तरह से पहचान लीजिए अभी जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं यह एक छोटा पौधा है तब भी इसमें फूल आ गये हैं और इसके जो फूल आप देख पा रहे हो छोटे-छोटे दिखाई दे रहा हैं सफेद बालों की तरह इसमें रेसेदार पू अवसधी गूर होते हैं दोस्तों दोस्तों इस घोड़ा तुलसी का बेज्यानिक नाम है इसको प्रिया डलसिस तो आप इसे इसको प्रिया डलसिस के नाम से भी गूगल में सर्च कर सकते हो आपको वहाँ पी इसकी जानकारी मिल जाएगी या फिर आप घोड़ा तुलसी सर करके देखोगे तो आपको इसकी जानकारी एक दो मिल जाएगी जहां पर आपको संशेप में बताया गया है इसकी पहचान कराया गया है लेकिन इसका जो गुर धर्म है उपयोग है अवसधी प्रियोग है उसका विस्तार पूर्वक जानकारी नहीं दिया गया है इसलिए मैं आप लोगों को आज इसके पौदे के बहुत सारे उपयोग करने का जो तरीका है और कौन-कौनसे बीमारी में किस तरह से उपयोग किया जाता है उसको मैं आप लोगों को पूरी तरह से बताने वाला हूं तो आप देखते रहिए दोस्तों इस घोड़ा तुलसी का उपयोग इन सभी रोगों में किया जाता है जो इस प्रकार है मधुमेह के रोग्यों के लिए भी यह राम बाणाव सधी है तो मधुमेह के रोग के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है पेचिस में भी इसका प्रयोग होता है कान के दर्द को खतम करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है दात दर्द को दूर करने के लिए भी इसका उप्योग होता है और जो मासा होता है हमारे सरीर में जिस्वे मस्सा बोलते हैं उसको ठीक करने के लिए भी इसका उप्चार किया जाता है और सबसे बड़ी बात दोस्तों साप के काटने और साप के जो जहार होता है निकालने के लिए भी इसका प्रियोग किया जाता है तो अब बने रहे वीडियो में मैं आप लोगों को इसका प्रियोग किस तरह से किया जाता है उसको भी बताने वाला हूँ दोस्तो अवसधी उपयोग बताने से पहले मैं आप लोगों को एक और बात बताना चाहता हूँ कि यह पवधा आपको हरे भरे जो खेत खलिहान के मेर होते हैं जहां पे पत्रिली जगहा होता है जहां पे रेतिली जगहा ना हो करके छोटे छोटे पत्थरज रहते हैं वहां यहां अक्सर आपको मिल जाया करता है और जंगलों में मिलता है इस तरह के जमीन में जहां पे रेतिला जमीन ना हो जहां पे पत्रिला जमीन हो तो वहां पी इसको आप देख सकते हो और भारत में और अफरीका में और अमेरीका में यह तीनों देशों में अक्सर पाया जात क्योंकि यहां बहुत ही थाकतवर महावसदी है, आप इिसका प्रयोग रखे रहोगे तो कभी भी आसानी से कर सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं इसका अवसदी प्रयोग किस तरह से किया जाता है। दोस्तो इसकी पत्ते को तोड़ करके चबाने से यह बहुत ही मीठा लगता है और बहुत ही स्वादिश्ट लगता है कोई भी से जैसे पहले बार इसका पत्ता तोड़ करके खाएगा तो वहाँ उसको थूकेगा नहीं क्योंकि यह बहुत ही मीठा होता है जबरदस्त मीठा हो तो आप इसके पत्ते को तोड़ करके खा सकते हो और अगर आप इसके पत्ते को तोड़ करके खाते हो और आपका दात का जो दर्द रहता है और पेचीस की जो समस्या रहती है वह ठीक हो जाती है सिर्फ पत्ते को तोड़ कर खाते रहने से तो दोस्तो इस तरह से आप पत्तिय रोगियों को इसे किस तरह से दिया जाता है मध्यूमिह के रोगियों को इसका पौडर करके एक एक दो जो चम्मच की मात्रा में सुबा साम खाली पेट दिया जाये तो उनका सुगर लेबल बिल्कुल समान ने रहता है और हमेशा वहाँ स्वास्थ जिवन जी सकता है दोस्तो दोस्तो इस घोड़ा तुलसी का प्रियोग बुखार में आप काढ़ा बना करके इसमें काले मिर्च और लॉंग डाल करके उसका काढ़ा बना करके या फिर सोट मिला करके उसको काढ़ा बना करके इसके जो पत्तियों की जो सुखी हुई रहेगी आप उसको तोड़ करके का कच्छा रश निकाल करके उस रश को दो तिन चम्मच की मात्रा में यदि आप सुबा साम पिलाते हो किसी भी पिल्यारोगी को तो दो से तिन दिनों में उसका पिल्यारोग पूरी तरह से ठीक हो जाता है। दोस्तों जो सरीर में मासा की समस्य रहती है जिसे मस्य बोला जाता है उस मस्य को यदि आप निकालना चाहते हैं तो इसके पत्य को उस मस्य में रगड़िये दो तीन बार रगड़िये और रगड़ने के बाद इसके पत्य को पीस करके वहाँ पे लेप कर दीजिये और किसी ट पत्तियों को हर दिन चबा चबा के खाईए आपके पेट में ना कब्ज रहेगा ना गैस बनेगा और ना ही किसी दुसरे परकार की समस्या होगी अगर आप चाहें तो इसके पत्तियों का रस भी पी सकते हो यह बहुत ही स्वादिश्ट होता है और पेट के लिए बहुत ही फा पाउधे को रखे रहोगे तो इसका चूरण रहेगा तो चूरणको या फिर कच्छा पोधा आपको मिल जाता है तो कच्छा पौधे के रस को उसमें आप सेंधा नमक मिला करके उस मरीश और सेंधा नमक और प्याज काट करके एक साथ मिसरार कर लीजे और उस लेपक। genre को वक्त आप इसे हास्पिटल भी ले जा सकते हो क्योंकि कोई कोई लोग इसी तरह के आवसदियों में भरोसा करके जान गवा देते हैं क्योंकि हर आवसदी हर इनसान के लिए नहीं होता है इसलिए आप इस आवसदी का प्रियोग करते हुए आप हास्पिटल जा सकते हो क्या प कि इस अवसधी का प्रियोग साप का जहर निकालने के लिए प्रियोग किया जाता है आप इसकी पत्तियों का लुबदी पेष्ट बना लीजिए या फिर चूरन है तो चूरन के साथ बना लीजिए उसमें सेंधा नमक और प्याच का टुकड़ा काट करके मिला दीजिए और इस लुबदी को वहाँ पे साप जहां पे काटा है वहाँ पे रख दीजिए इस से उस जगह पे जो जहर रहता है उसको यहाँ अपने अंदर खींच लेता है और इसकी पत्तियों का रस में सिंधा नमक मिला करके उस मरीश को पिला दीजिए कम से कम 10-20 एमेल की मात्रा में तो आप इस तरह से प्रियोग करोगे तो उस मरीश को असानी से बचा पाओगे तो दोस्तो इस तरह से साप के काटने और जहर निकालने में इसका प्रियोग होता है आज मैंने आप लोगों को इसकी पूरी जानकारी बता दिया जो मेरे पास थी अगर आपको इसके बारे में और अधिक जानकारी है तो हमें बता सकते हो कमेंट बाक्स में लिख करके दोस्तों आज यह घोड़ा तुलसी का उपयोग आप लोगों को कैसा लगा इसकी पहचान आप लोगों को सायद हो गई होगी मेरे ख्याल से तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं किसी और अच्छे आउस अधी वीडियो के साथ तक तक के अपना ख्याल रखिए आप खूस रहिए नमस्कार जैहिंग जैच्छे जच्छे गार